मेरे अकॉर्डिंग एक सक्सेसफुल कंपोजिट रेस्टोरेशन के लिए तीन चीजें काफी इंपॉर्टेंट हैं। First bonding, second isolation and third decreasing polymerization shrinkage. अगर आपको ये तीनों चीजों के बारे में अच्छे से पता है और आप इनको कंट्रोल करने की कोशिश करते हो तो I am sure कि आप एक सक्सेसफुल कंपोजिट रेस्टोरेशन जरूर दे सकते हो। हाय, मैं GDS Dental से Dr. Rohit_sharma और आज की इस Video के अंदर हम बात करेंगे why we need bonding agent, what are its component and what are the function of its component. जब हम बात करते हैं bonding agent के लिए तो सबसे पहला एक क्वेश्चन आता है कि आखिरकार हमें bonding agent चाहिए ही क्यों? तो इसका एक सिंपल सा आंसर है कि टूथ एंड कंपोजिट दो डिफरेंट मटेरियल हैं, ये दोनों बिल्कुल अपोजिट है in terms of its chemistry, behaviour and structure. एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए आप दूध को पानी के अंदर मिला दीजिए, तो क्या आप दूध और पानी को सेपरेट कर पाएंगे? नहीं कर सकते, क्योंकि वो लगभग दोनों एक ही जैसे चीजें हैं और मिक्स होने के बाद लगभग एक ही चीज बन गए हैं। पर अगर आप पानी के अंदर घी मिला देंगे तो वो घी पानी के अंदर डिसॉल्व नहीं होगा। अगर आप कोशिश भी करेंगे तो छोटी-छोटी घी की ड्रॉपलेट्स आपको पानी में मिल जाएंगी देखने को, और कैसे भी आप उन ड्रॉपलेट्स को आसानी से पानी से अलग कर सकते हैं, क्योंकि घी और पानी बिल्कुल अलग चीजें हैं। और बिल्कुल इसी तरीके से हमारा टूथ और जो हमारा कंपोजिट है, ये दो अपोजिट चीजें हैं। हमारा टूथ हाइड्रोफिलिक है और हमारा जो कंपोजिट है वो हाइड्रोफोबिक है, और इस वजह से हमें एक थर्ड कंपोनेंट चाहिए जो कि हाइड्रोफिलिक पार्ट से और हाइड्रोफोबिक पार्ट के साथ एक बॉन्ड बना दे, जिसके कारण ये दोनों चीज आपस में सेपरेट ना हो। एंड इस मटेरियल को हम bonding agent कहते हैं। पर ये हमारा जो bonding agent है, ये काम कैसे करता है? ये माइक्रो मैकेनिकल रिटेंशन क्रिएट करता है। ये हमारा bonding agent dentinal tubule के अंदर घुस जाता है और उसके साथ लॉक बन जाता है और enamel की सरफेस में इरेगुलरिटी के अंदर फंस जाता है। पर एक bonding agent को डेंटाइनल ट्यूब्यूल के अंदर घुसाना, जो कि एक इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से ही दिखते हैं, इतने छोटे होते हैं, ये आसान काम नहीं है। इस काम को करने के लिए हमारा bonding agent लिक्विड होना चाहिए जिसकी बहुत कम विस्कोसिटी हो, ताकि वो सारे सरफेस पर फ्लो कर सके, मिनरलाइज टिश्यू के अंदर भी घुस जाए। और इस चीज को पॉसिबल करने के लिए किसी भी bonding agent में तीन कंपोनेंट जरूर होते हैं। फर्स्ट है कंडीशनर, सेकंड है प्राइमर एंड थर्ड है एडहेसिव।
पहले बात करते हैं कंडीशनर की। ब्यूनोकॉर ने 1955 में एचिंग के इफेक्ट डिस्कवर कर रहे थे एंड तब से ही एचिंग करी जा रही है। आपने नॉर्मली ब्लू कलर के एचेंट जेल देखे ही होंगे, इस जिसमें 37% फॉस्फोरिक एसिड होता है एंड इसका पीएच 1 से भी कम होता है। ये एचेंट सरफेस टेंशन को इंक्रीज कर देता है, जिसके कारण वेटिंग पॉसिबल हो पाती है और एचेंट enamel एंड डेंटिन को भी डिमिनरलाइज कर देता है 5 से लेकर 15 माइक्रोन तक, जिसके कारण सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाता है। एचेंट स्मीयर लेयर को भी रिमूव करता है, जिसके कारण डेंटाइनल ट्यूब्यूल्स ओपन अप हो जाते हैं। अगर आप स्मीयर लेयर को भूल गए हैं तो मैं शॉर्ट में आपको बताना चाहूंगा कि जब आप डेंटिन को कट कर देंगे तो small small dentinal fragments minerals dentin पर जमा हो जाते हैं, जो dentin bonding को हिंडर करते हैं। पर स्मीयर लेयर को रिमूव करने के भी कुछ डिसएडवांटेजेस हैं, जैसे कोलेजन अनसपोर्टेड रह जाता है, जिसके कारण कोलेजन कोलैप्स कर जाता है। डेंटिन को अगर हम एच करते हैं तो bonding agent ट्यूब्यूल के काफ़ी डीप तक चला जाता है एंड थिक हाइब्रिड लेयर बनाता है। पर न्यू स्टडी से पता चला है कि ये कनेक्शन टाइम के साथ वीक पड़ जाता है, इसलिए करंट ट्रेंड में हम डेंटिन को एच नहीं करते। नेक्स्ट dentin bonding agent का कंपोनेंट है प्राइमर। प्राइमर के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते हैं, जैसे हाइड्रोफिलिक मोनोमर जो डेंटिन के मॉइस्ट एरिया में फ्लो करते हैं, डेंटाइनल ट्यूब्यूल में घुस जाते हैं। ये डिमिनरलाइज्ड डेंटिन एंड enamel के अंदर भी पेनिट्रेट कर जाते हैं एंड सारी टूथ सरफेस की इरेगुलरिटी में चले जाते हैं। ये प्राइमर फ्लो इसलिए कर पाता है क्योंकि इसमें बहुत छोटे एंड पोलर मॉलिक्यूल्स होते हैं, जैसे HEMA, 4 meta, 10 MDP। HEMA काफ़ी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है क्योंकि ये स्मॉल एंड पोलर है और पानी के साथ परफेक्टली ब्लेंड कर जाता है। पर इसकी कुछ डिसएडवांटेज भी हैं, जैसे hydrolytically unstable and allergenic potential. HEMA ester bond बनाता है, जिसके कारण बॉन्डिंग स्ट्रेंथ कम हो जाती है। रिसेंट bonding agent में हेमा की इंस्टेबिलिटी को कम करने के लिए एक्स्ट्रा ईथर और अमाइड लाइक पॉलीमराइजेबल एनालॉग्स भी मिलाए जाते हैं। प्राइमर में हाइड्रोफोबिक मोनोमर भी होते हैं। हाइड्रोफोबिक का मतलब है कि वो वाटर को रिपेल करता है और ये इसलिए ज़रूरी है कि bonding agent की टॉप लेयर पर वाटर ना हो ताकि रेजिन बॉन्ड कर सके। प्राइमर में फंक्शनल मोनोमर भी होते हैं, मतलब ये सेट होने के लिए long chain and cross link बनाते हैं ताकि एक rigid and stiff matrix structure बनाई जा सके। एंड लास्ट में प्राइमर को सॉल्वेंट चाहिए ताकि उसके कंपोनेंट एक्टिव रहें, जो इस तरीके के हो सकते हैं, वाटर, इथेनॉल, एसीटोन एटसेट्रा।
समय बचाने के लिए एचेंट एंड प्राइमर को एक ही बॉटल में डाल दिया जाता है, जिसको हम सेल्फ एचिंग प्राइमर भी बोलते हैं। ये सेल्फ एचिंग प्राइमर अलग-अलग तरह से आते हैं, स्ट्रॉन्ग, मॉडरेट, माइल्ड, मतलब इनका पीएच 1 से 3 तक वेरिएट करता है। इससे हमें यह फायदा हुआ कि डेंटिन को हम कम डिमिनरलाइज करा, जिससे कोलेजन कोलैप्स होने का डर कम हो गया, पोस्ट ऑपरेटिव सेंसिटिविटी कम हो गई, स्मीयर लेयर को कम रिमूव करके भी रेजिन टैग सेम डेप्थ तक चले गए। पर पीएच ज़्यादा कम होने की वजह से एचिंग enamel पर सफिशिएंट नहीं हो पाती, इसलिए हमें सिलेक्टिव एच करने की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप भी सेल्फ एच प्राइमर यूज़ करते हैं तो आप ध्यान देने की बात यह है कि आपको सॉल्वेंट को इवेपोरेट करना है एडहेसिव लगाने से पहले। अब हमारा लास्ट कंपोनेंट है एडहेसिव। एडहेसिव में हाइड्रोफोबिक मोनोमर्स हैं। ये hydrophobic monomer mix and bind तो hydrophobic monomer of primer and hydrophobic monomer of resin, मतलब एक तरफ से ये प्राइमर के साथ बॉन्ड बनाते हैं और दूसरी तरफ रेजिन से। Friends, over the years bonding protocol and bonding agent में काफ़ी चेंजेस हुए हैं। आज हम 3 स्टेप टेक्निक से 1 स्टेप टेक्निक पर आ गए हैं। आज हम क्लिनिक्स में सेल्फ एडहेसिव सीमेंट्स यूज करते हैं एंड कंपोजिट के लिए यूनिवर्सल बॉन्ड, एंड हमारी Dentistry भी मिनिमल इन्वेजिव Dentistry हो गई है, जहां रिटेंशन के लिए कोई एक्स्ट्रा कटिंग की जरूरत नहीं है, और इसका कारण है 10 MDP मोनोमर। इसके कारण केमिकल इंटरेक्शन पॉसिबल हुई एंड अब हम केमिकल रिटेंशन का फायदा उठा पाते हैं। सिर्फ माइक्रोमैकेनिकल रिटेंशन पर रिलाय नहीं करने की जरूरत है। एंड इसको हम एडेशन डीकैल्सिफिकेशन कंसेप्ट भी बोलते हैं। 10 MDP मोनोमर एक एसिडिक फंक्शनल मोनोमर है एंड इसके कुछ फंक्शन है, जैसे etching to surface by partially dissolving smear layer and demineralizing hydroxyapatite, enhancing monomer penetration, imparting adhesive with potential for chemical interaction. 10 MDP का एक पॉलीमराइजेबल ग्रुप होता है एंड एक फंक्शनल ग्रुप होता है जो कि टूथ सरफेस को वेट एंड डीमिनरलाइज करता है। एडेशन डीकैल्सिफिकेशन कंसेप्ट के अकॉर्डिंग 10 MDP का फंक्शनल ग्रुप हाइड्रोक्सी एपेटाइट के कैल्शियम के साथ बॉन्ड बनाता है। इस बॉन्ड के कारण MDP कैल्शियम का सॉल्ट बनता है जो वाटर इनसॉल्युबल है एंड कोलेजन को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। 10 MDP का दूसरा एंड एडहेसिव मैट्रिक्स के साथ पॉलीमराइज हो जाता है एंड स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बना लेता है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर बस इतना ही। अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि dentin bonding agent over the years कैसे चेंज हुआ, dentin bonding agents की जनरेशन क्या-क्या है और उनके क्या-क्या फायदे हैं। अगर आप भी अपनी कोई Dentistry की स्किल इंप्रूव करना चाहते हैं, जो एंडो है, प्रोस्थो है, एक्सट्रैक्शंस है, इम्प्लांट है, तो आप GDS Dental Academy को ज्वाइन करें। Thank you for watching. Please subscribe our channel for watching other useful videos. Thank you.